So hello welcome back to the another video. और यार आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं bhediya movie के बारे में। और यार movie में Varun Dhawan है तो मैं आपको Varun Dhawan की कुछ बात बताने वाला हूँ। तो देखो यार, मैं तेरा हीरो के बाद Varun Dhawan मुझे पसंद था और फिर मैं बड़ा हुआ और मेरे में अक्कल आ गई, इसलिए मैंने उसे पसंद करना बंद कर दिया। लेकिन हाँ, bhediya movie का trailer देखकर ऐसा लग रहा है कि मुझे उसे वापस से पसंद करना पड़ेगा। तो चलिए बिना बकचोदी करे वीडियो शुरू करते हैं। तो देखो, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके सिनेमैटिक यूनिवर्स की, जो कि आपको अभी तक पता तो चल ही गया होगा। तो यार देखो, इस वाले Horror यूनिवर्स की पहली movie थी स्त्री, हाँ वही ओ स्त्री कल आना वाली। और इस movie की दूसरी पिक्चर थी रूही। और अब भेड़िया इस यूनिवर्स की तीसरी movie होने वाली है। तीसरी movie होने वाली है, लेकिन लास्ट movie नहीं होने वाली है, इसके बाद भी कुछ movie आएंगी। यार अब movie के बाद बात आती है इन एक्टर्स की, मतलब कि राजकुमार राव जो कि रूही में भी है और स्त्री में भी थे और दोनों में लीड कैरेक्टर है। और ये वाले भाई साहब ये स्त्री में भी थे और अब भेड़िया में भी है। अब हाँ, आप सोच रहे होंगे कि इसमें भी कॉप यूनिवर्स जैसे बग होंगे, क्योंकि जब स्त्री movie आई होगी तब उसके मेकर्स को सिनेमैटिक यूनिवर्स बनाने का कोई आइडिया नहीं होगा, इसीलिए ये सब गड़बड़ हुई है। पर मैं बोलूंगा नहीं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि हमें bhediya movie के हिंट पहले ही दे दिए गए थे स्त्री movie में। अब कौन से है वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखो, पहला तो Kriti Sanon का वो आइटम सॉन्ग आओ कभी हवेली पे वाला, और दूसरी चीज स्त्री movie में भेड़िया की झलक भी बताई गई है। तो अब ये सब देखने के बाद आपको क्या लगता है, ये सब मेकर्स की गलती होगी या फिर उन्होंने जानबूझकर राजकुमार राव को रूही में और स्त्री में लिया होगा ताकि वो इन दोनों को जुड़वा भाई बता सके या फिर हम शक्ल्स। और इस बंदे की तो कोई दिक्कत ही नहीं है भाई, क्योंकि ये स्त्री में था और अब सीधा हमें भेड़िया में दिखाई दे रहा है। तो हो सकता है कि स्त्री के बाद इसने वो गांव छोड़ दिया हो और ये चला आया हो Varun Dhawan के गांव में, जहां पर एक और दिक्कत होने वाली है। हम्म, तो चलिए अब बात करते हैं इसके VFX और वरुण की एक्टिंग के बारे में। तो देखो, VFX के बारे में मैं बस इतना ही बोलना चाहूंगा कि इसके VFX अच्छे हैं और इन्होंने 500 करोड़ नहीं लगाए। अब मैं ये सब trailer देख के बोल रहा हूँ, movie नहीं, क्योंकि movie तो अभी तक आई नहीं है मेरे भाई। क्योंकि हमें trailer में जितना भी बताया उतना देख के तो अच्छे ही लग रहे हैं उसके VFX। और वरुण की एक्टिंग के बारे में तो मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा कि भाई तुम दोगले हो, तुमने छोड़ दिया ना अपने स्टार किड्स का साथ। नहीं, पर मजाक से हट के Varun Dhawan की एक्टिंग यार काफी ज्यादा अच्छी हो गई है। तो बस वीडियो में आज इतना ही।